सवाल कांग्रेस के एक अधिवेशन में एक गवर्नर जनरल ने भाग लिया। गवर्नर जनरल और उस स्थान की पहचान करें जहां अधिवेशन आयोजित किया गया था। A. Lord Irwin Karachi 1931, B. Lord Wellington Bombay 1915, C. Lord Dufferin Bombay 1885, D. Lord Hardinge Lucknow 1916। सही उत्तर है बी. लॉर्ड वेलिंगटन बॉम्बे 1915। सवाल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन की अध्यक्षता सी. विजय राघवाचारी ने की थी? ए. लखनऊ सत्र 1916, बी. नागपुर सत्र 1920, सी. गया सत्र 1922, डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है बी. नागपुर सत्र 1920। सवाल 1922 में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? A. Chittaranjan Das, B. S. N. Banerjee, C. Doctor Rajendra Prasad, D. Hakim Ajmal Khan. सही उत्तर है ए. चितरंजन दास। सवाल महात्मा गांधी ने 1924 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के केवल एक अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? A. Gaya, B. Amritsar, C. Belgaum, D. Kanpur. सही उत्तर है सी. बेलगांव। सवाल महात्मा गांधी की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन था। ए. इलाहाबाद सत्र 1921, बी. गया सत्र 1922, सी. बेलगांव सत्र 1924, डी. कराची सत्र 1930। सही उत्तर है सी. बेलगांव सत्र 1924। सवाल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू ने समाजवाद को भारत की समस्याओं के समाधान की कुंजी बताया? A. Lahore, B. Lucknow, C. Allahabad, D. Ramgarh.
सही उत्तर है बी लखनऊ। सवाल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 1938 के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। A Abul Kalam Azad, B J B Kripalani, C Rajendra Prasad, D Subhash Chandra Bose. सही उत्तर है डी सुभाष चंद्र बोस। सवाल निम्नलिखित में से कौन लगातार छह वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे? A Jawaharlal Nehru, B Abul Kalam Azad, C G K Gokhale, D Dada Bhai Nauroji. सही उत्तर है बी अबुल कलाम आजाद। सवाल स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। A Mahatma Gandhi, B Jawaharlal Nehru, C J B Kripalani, D doctor Rajendra Prasad. सही उत्तर है सी जे बी कृपलानी। सवाल जन गण मन सर्वप्रथम किस अवसर पर गाया गया था? ए कांग्रेस का अठारह सौ छियानवे सत्र, बी 1905 कांग्रेस का सत्र, सी 1911 कांग्रेस का सत्र, डी 1919 कांग्रेस का सत्र। सही उत्तर है सी 1911 कांग्रेस का सत्र।